तो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 14 दिसंबर 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 14 दिसंबर 2023 के Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पोलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी डोनाल्ड टस्क। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं डोनाल्ड टस्क और इन्हीं को पोलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। पोलैंड की संसद ने डोनाल्ड टस्क को प्रधानमंत्री के रूप में चुना है। दो महीने पहले हुए चुनावों में गठबंधन की जीत के बाद टस्क सत्ता में आए हैं। संसद के 460 सीटों वाले निचले सदन में टस्क के समर्थन में 248 संसदीय वोट पड़े। अब पोलैंड एक मध्य यूरोपीय देश है जिसकी राजधानी वॉर्सो है और यहाँ की मुद्रा है पोलिश ज़्लॉटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त सैन्य अभ्यास विनवैक्स 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जा रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए वियतनाम। तो संयुक्त सैन्य अभ्यास विनवैक्स 2023 का आयोजन अपने देश भारत और वियतनाम देश के मध्य आयोजित किया जा रहा है। भारतीय सशस्त्र बलों की टुकड़ी संयुक्त सैन्य अभ्यास विनवैक्स 2023 के लिए हनोई पहुंच गई है। विनवैक्स के चौथे संस्करण का आयोजन हनोई वियतनाम में किया जा रहा है। विनवैक्स एक्सरसाइज भारत और वियतनाम देश के बीच आयोजित किया जाता है और इस बार यह अभ्यास 11 से 21 दिसंबर 2023 तक आयोजित किया जा रहा है। अब वियतनाम जो देश है इसकी राजधानी हनोई है और वियतनाम देश की मुद्रा है वियतनामी डोंग और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं फाम मिन चिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक रैंकिंग में कौन सा देश टॉप पर रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अमेरिका। तो हाल ही में जारी स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक रैंकिंग में अमेरिका देश टॉप यानी शीर्ष स्थान पर रहा है। हाल ही में जारी स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक रैंकिंग में अमेरिका टॉप पर रहा। स्टार्टअप फंडिंग के मामले में भारत 2023 में वैश्विक रैंकिंग में चौथे स्थान पर फिसल गया, क्योंकि यह पाँच वर्षों में सबसे कम फंडिंग दर्ज की गई। अमेरिका देश की राजधानी वाशिंगटन डीसी है और अमेरिका की मुद्रा है अमेरिकी डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति हैं जो बाइडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान राज्य के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी भजन लाल शर्मा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं भजन लाल शर्मा और इन्हीं को राजस्थान राज्य के नए मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया है। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में भजन लाल शर्मा के नाम की घोषणा कर दी गई है। वह चार बार भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महासचिव भी रहे। छप्पन वर्षीय शर्मा जयपुर की सांगानेर विधानसभा से पहली बार विधायक बने हैं और उन्होंने कांग्रेस के पुष्पेंद्र भारद्वाज को हराया था। राजस्थान राज्य की राजधानी जयपुर है और यहाँ के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Padmapani life time achievement award से किसे सम्मानित किया जाएगा? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी जावेद अख्तर। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं जावेद अख्तर और इन्हीं को Padmapani life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा। अनुभवी गीतकार और लेखक जावेद अख्तर को अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में Padmapani life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा। उन्हें भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में योगदान के लिए यह अवार्ड दिया जा रहा है। वह जंजीर, दीवार, शोले, डॉन, काला पत्थर और मिस्टर इंडिया जैसी हिंदी सिनेमा की क्लासिक फिल्मों के सह लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की लाकडाउन हल्दी को जीआई टैग मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए मेघालय। तो हाल ही में मेघालय राज्य की लाकडाउन हल्दी को जीआई टैग मिला है। मेघालय की हल्दी अब खास हो गई है, उसे भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग दे दिया गया है। इसका सबसे ज़्यादा फायदा जैंतिया हिल्स के लाकाडोंग क्षेत्र के किसानों को होगा, जहां से ये सबसे ज़्यादा होती है। लाकाडोंग की हल्दी को सिर्फ अपने देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी सबसे अच्छी हल्दी माना जाता है। और मेघालय जो राज्य है इसकी राजधानी शिलांग है। यहाँ के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा हैं और मेघालय के राज्यपाल हैं फागू चौहान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अर्ली वार्निंग फॉर ऑल पहल किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो हाल ही में अर्ली वार्निंग फॉर ऑल पहल United Nations Office for Disaster Risk Reduction यानी UNDRR और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी WMO इन दोनों के द्वारा लॉन्च की गई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। इस पहल का उद्देश्य 2027 तक ऐसा चेतावनी सिस्टम बनाना है जिससे लोगों को पृथ्वी पर आने वाले खतरनाक मौसमी बदलावों के बारे में पहले से अलर्ट भेजा जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नवंबर 2023 के लिए पुरुष ICC player of the month का अवार्ड दिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, ट्रेविस हेड। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं ट्रेविस हेड और इन्हीं को नवंबर 2023 के लिए पुरुष ICC player of the month का अवार्ड दिया गया है। हाल ही में आईसीसी ने नवंबर 2023 के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुने गए खिलाड़ियों के नाम का ऐलान कर दिया है। Men's player of the month का अवार्ड वर्ल्ड कप फाइनल में शतक ठोकने वाले ट्रेविस हेड को दिया गया है। ट्रेविस हेड ने पहली बार आईसीसी का ये प्रतिष्ठित अवार्ड अपने नाम किया है और ट्रेविस हेड ने यह अवार्ड जीतने के लिए ग्लेन मैक्सवेल और भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को पीछे हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असद शफीक ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है, वे किस टीम से संबंधित हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, पाकिस्तान। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं पाकिस्तान के क्रिकेटर असद शफीक और इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। पाकिस्तान के असद शफीक ने हाल ही में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। पाकिस्तान के लिए तीनों फॉर्मेट खेलने वाले असद शफीक बीते करीब तीन सालों से टीम से बाहर चल रहे थे। वे टीम के लिए मुख्यतः टेस्ट और वनडे क्रिकेट खेलते थे। असद शफीक ने अपना आखिरी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला अगस्त 2020 में इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच खेला था। वहीं उन्होंने टीम के लिए आखिरी वनडे 2017 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था और 2010 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कदम रखने वाले असद शफीक ने अपने करियर में 77 टेस्ट, 60 वनडे और 10 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले खेले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 33वें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, पुष्पा भारती। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं पुष्पा भारती और इन्हीं को 33वें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है।
हाल ही में प्रख्यात लेखा पुष्पा भारती को 2023 का व्यास सम्मान देने की घोषणा की गई है। उनके संस्मरण यादें यादें और यादें के लिए उन्हें तैंतीसवें व्यास सम्मान के लिए चुना गया है। पुष्पा भारती की किताब यादें यादें और यादें का प्रकाशन 2016 में किया गया था। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिए जाने वाले सम्मान में 4 लाख रुपए की पुरस्कार राशि के साथ प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह भेंट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B, Bank of India. तो हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया ने नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया है। इस बचत खाते का उद्देश्य कामकाजी महिलाओं को स्वतंत्र स्रोत के साथ समर्थन प्रदान करना है, साथ ही महिलाओं को आत्मनिर्भर और सशक्त बनाना है। बैंक के कथानुसार नारी शक्ति खाते के लिए सीएसआर फंड में 10 रुपये का योगदान दिया जाएगा। इस फंड का इस्तेमाल वंचित महिलाओं और बालिकाओं की सहायता में किया जाएगा। बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 7 सितंबर 1906 को हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने किस तट पर द्विवार्षिक अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, मुंबई। तो भारतीय नौसेना ने मुंबई तट पर द्विवार्षिक अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया है। प्रस्थान अभ्यास द्विवार्षिक आयोजित किया जाता है। इस अभ्यास का उद्देश्य तेल उत्पादन प्लेटफार्मों में आकस्मिकताओं को संबोधित करने के लिए उपायों और प्रक्रियाओं को मान्य और परिष्कृत करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉर्निंग कंसल्ट द्वारा हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार कौन सबसे लोकप्रिय वैश्विक नेता हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, नरेंद्र मोदी। तो मॉर्निंग कंसल्ट द्वारा हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार नरेंद्र मोदी वैश्विक लोकप्रिय नेता हैं। हाल ही में अमेरिका स्थित खुफिया कंपनी मॉर्निंग कंसल्ट सर्वे में नरेंद्र मोदी को सबसे लोकप्रिय वैश्विक नेता चुना गया है। इस रेटिंग में 76% उत्तरदाताओं ने पीएम मोदी के लोकप्रिय वैश्विक नेता चुना, जबकि 18% से उन्हें अस्वीकार किया। मैक्सिकन नेता एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर को 66% रेटिंग के साथ लोकप्रियता चार्ट में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ, जबकि 29% ने अस्वीकृति व्यक्त की। और स्विस नेता एलेन बेसेंट ने तीसरा स्थान हासिल किया, उन्हें 58% अनुमोदन रेटिंग मिली, जबकि 28% ने अस्वीकृति व्यक्त की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कितने हवाई अड्डों को कृषि उड़ान योजना में शामिल करने की घोषणा की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी अट्ठावन। तो हाल ही में अट्ठावन हवाई अड्डों को कृषि उड़ान योजना में शामिल करने की घोषणा की गई है। इस योजना में वर्तमान में उत्तर पूर्वी पहाड़ी और जनजातीय क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करने वाले 25 हवाई अड्डों के अलावा अन्य क्षेत्र क्षेत्रों के 33 हवाई अड्डों को शामिल किया गया है। किसानों को कृषि उत्पादों के परिवहन में सहायता के लिए कृषि उड़ान योजना अगस्त 2020 में शुरू की गई थी और इस योजना का लक्ष्य विशेष रूप से पूर्वोत्तर पहाड़ी और आदिवासी क्षेत्रों से आने वाली सभी कृषि उपज के लिए लागत प्रभावी समयबद्ध हवाई परिवहन सुनिश्चित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2023 दिवाली पावर ऑफ वन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बान की मून। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं बान की मून और इन्हीं को 2023 दिवाली पावर ऑफ वन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हाल ही में बान की मून को वार्षिक Diwali power of one award से सम्मानित किया गया। बान की मून संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव रह चुके हैं और इस पुरस्कार को ऑस्कर ऑफ डिप्लोमेसी कहा जाता है। कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी विष्णुदेव साय। तो हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? विष्णुदेव साय। और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किस विधि के जरिए अनुच्छेद 370 को निरस्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।